हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना channel technicalkafi YouTube channel में। दोस्तों आज इस video में हम सीखने वाले हैं कि एक 3 speed cooler fan motor को किस तरह से रिवाइंडिंग Kiya जाता है। तो इस video को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहे दोस्तों, इस video से आपको काफ़ी कुछ सीखने में मिलेगी। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो मेरे हाथ में एक स्टेटर है कूलर फैन का। दोस्तों ये जो कूलर fan motor है वो इसका जो आरपीएम है वो है 1440 आरपीएम और ये 220 वोल्ट पे एसी करंट पे वर्किंग करती है। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका जो मेन बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको एक एक करके प्रोवाइड कर देता हूँ, तो लास्ट तक video में ज़रूर दोस्तों आप बने रहे। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो स्टेटर साइज है वो तकरीबन 1.5 सेंटीमीटर है चौड़ाई में। इसका दोस्तों अगर हम आउटर डाई मापे तो वो आप देख सकते हो 12 सेंटीमीटर के आसपास है। इसका दोस्तों अगर इनर देखिए तो वो 7 सेंटीमीटर के आसपास है। अगर दोस्तों हम इसका गोलाई मापते हैं तो कितना आती है आप देखिए 40 सेंटीमीटर के आसपास आ जाती है। दोस्तों इसमें टोटल 24 स्लॉट है, यानी एक खांचा ये है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले इसके अंदर इस तरह से 7 नंबर पीवीसी फिल्म पेपर लगा देना है। उसके बाद हम दोस्तों इसका कॉइल बनाएंगे। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर रनिंग कॉइल बनाएंगे। तो इसके लिए जो कॉइल का साइज होगी दोस्तों गोलाई में साढ़े चौवानवे सेंटीमीटर के आसपास रहेगी आपकी गोलाई साइज। तो आइए सबसे पहले हम रनिंग कॉइल बना लेते हैं इस फर्मा की मदद से। तो आइए हम फास्ट कॉइल दोस्तों बनाएंगे और इसका जो टर्न रहेगी वो होगी 160 और इसका एस डब्ल्यू रहेगी दोस्तों 30 नंबर एलुमिनियम वायर। आप कॉपर वायर भी यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे एलुमिनियम वायर से कर रहा हूँ। तो फास्ट कॉइल देखिए बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है और इसके बाद हम इसको नॉक कर देंगे। इसके बाद इसको बिना काटे हम दूसरा कॉइल बनाएंगे और इसका भी टर्न सेम रहेगी 160 यानी 160 टर्न हम इसमें देंगे। दूसरा कॉइल भी दोस्तों हमारा देखिए कंप्लीट हो चुकी है और इसको भी हम बांध देंगे। उसके बाद तीसरा कॉइल बनाएंगे, इसका भी टर्न रहेगी 160 टर्न। देखिए दोस्तों तीसरा कॉइल भी बांध के तैयार हो चुकी है हमारा रनिंग कॉइल। इसके बाद दोस्तों चौथा नंबर कॉइल आएगी, इसको आप थोड़ा सा ध्यान दे के देखिए। इसका टर्न रहेगी दोस्तों 70 टर्न प्लस 60 टर्न प्लस 50 टर्न। सबसे पहले हम यहाँ पे दोस्तों जो है वायर को बिना काटे ही 70 टर्न यहाँ पे लगाएंगे, जो होगी दोस्तों हमारा हाई स्पीड के लिए। यहाँ पे एक हम लूप निकालेंगे। 70 टर्न देने के बाद जो हाई स्पीड पॉइंट आएगी दोस्तों उसके लिए हम यहाँ पे एक लूप निकालेंगे। देखिए 70 टर्न कंप्लीट हो चुकी है और उसके बाद हम यहाँ पे एक लूप निकाल देते हैं दोस्तों। और ये जो लूप यहाँ पे निकल के आई है दोस्तों इसको हम दोस्तों हाई स्पीड के लिए यूज़ करेंगे। तो मैं आपको दोस्तों आसानी से पहचानने के लिए यहाँ पे एक स्टिकर लगा देता हूँ। देखिए ये हाई स्पीड के लिए फास्ट जो लूप निकल के आती है सत्तर टन पे, वो हमारा हाई स्पीड के लिए। इसके बाद दोस्तों हमारा सात साठ टन यहाँ पे देना पड़ेगा, यानी सिक्सटी टन मीडियम स्पीड के लिए। तो वायर को बिना काटे ही हम यहाँ पे सिक्सटी टन दे देते हैं, यानी साठ टन जो मीडियम स्पीड के लिए निकल के आएगी। तो देखिए दोस्तों साठ टन कंप्लीट हो चुकी है और फिर यहाँ पे फिर से हमें एक लूप निकालना पड़ेगा जो होगी मीडियम स्पीड के लिए। तो मैंने यहाँ पे वायर को बिना काटे ही दोस्तों एक दूसरा लूप निकाल दिया जो मीडियम स्पीड के लिए है। तो यहाँ पे भी हम मीडियम स्पीड के लिए एक स्टिकर लगा देता हूँ ताकि आप आसानी से इसको पहचान सके। उसके बाद इसको हम पीछे की तरफ मोड़ देते हैं। उसके बाद यहाँ पे लास्ट हम फिफ्टी टर्न लगाएंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे लो स्पीड के लिए वायर को बिना काटे ही फिफ्टी टर्न यानी पचास टर्न यहाँ पे लगाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे हम लो स्पीड के लिए फिफ्टी टर्न डाल देते हैं। देखिए दोस्तों आपको इस तरह से लास्ट लूप निकाल देना है। तो फिफ्टी टर्न दोस्तों यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे इसको हम काट देंगे दोस्तों और ये जो सबसे लास्ट में निकल आया दोस्तों ये हमारा सबसे लो स्पीड के लिए लूप निकल गया है। तो इसको भी हम यहाँ पे एक स्टिकर लगा देते हैं लो स्पीड के लिए ताकि आसानी से इसको पहचान सके। और उसके बाद हम इस कॉइल को यहाँ से खोल के बाहर निकाल देंगे। देखिए दोस्तों चारों कॉइल हमारा कंप्लीट हो चुकी है रनिंग कॉइल के लिए। अब आप दोस्तों हम यहाँ पे स्टार्टिंग कॉइल बनाएंगे, तो आइए उसको भी बना के आपको दिखा देते हैं। तो स्टार्टिंग कॉइल का दोस्तों जो साइज रहेगी वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। वो तकरीबन आपको 52.5 सेंटीमीटर में गोलाई में इस तरह से आपको स्टार्टिंग कॉइल साइज रहेगी। तो आइए दोस्तों हम स्टार्टिंग कॉइल बना लेते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों आपको 150 यानी डेढ़ सौ पाक यहाँ पे देना पड़ेगा। एक दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिए, यहाँ पे जो चार कॉइल आएगी चारों कॉइल में सब सभी कॉइल में दोस्तों एक ही टर्न रहेगी 150। और इसका जो एस डब्ल्यू है दोस्तों वो होगी 31 यानी इकतीस नंबर, और वो होगी हमारा दोस्तों एलुमिनियम वायर। तो यहाँ पे सभी कॉइल पे दोस्तों सेम टर्न है यानी 150 टर्न हम सभी चारों कॉइल में दे देते हैं स्टार्टिंग में। स्टार्टिंग कॉइल में दोस्तों कोई भी हमारा लूप नहीं निकल के आएगी। ये सिंपल सा जिस तरह से होती है वो इस तरह से स्टार्टिंग कॉइल आपका करना पड़ेगा।
तो देखिए दोस्तों हमारा यहाँ पे सभी कॉयल लगभग कंप्लीट हो चुकी है। फिर इसको भी हम बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा चार स्टार्टिंग और चार रनिंग कॉयल बन के कंप्लीट हो चुकी है। दोस्तों यहाँ पे इसका पूरी इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, आपको बहुत काम आएगी और इसको आप गौर से देखना, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगी। तो चलिए दोस्तों हम फ़ैन वाइंडिंग की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमारा टोटल एट कॉयल है, चार रनिंग कॉयल के लिए और चार स्टार्टिंग कॉयल के लिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रनिंग कॉयल इंस्टॉल करेंगे। तो इस चार कॉयल में से दोस्तों जिसको हमने पहले बनाया है उसको सबसे पहले डालेंगे और जिसको हमने लास्ट में बनाया है यानी डिस्टेंस कॉयल, इसको हम लास्ट में डालेंगे। तो चलिए दोस्तों इन सभी कॉयल को मैंने साइड कर देता हूँ और जो फास्ट बनाया है उसको सबसे पहले इसमें डालूँगा। तो इसको साइड में रख देते हैं। आप देखिए दोस्तों यहाँ पे किसी भी स्लॉट से आप वाइंडिंग शुरुआत कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं किसी एक स्लॉट से यहाँ पे वायर को डाल देता हूँ और बाएं हाथ की तरफ इसका इनर वायर रख देता हूँ और दोस्तों यहाँ पे दाएं हाथ की तरफ इसका आउटर वायर छोड़ देता हूँ। अब यहाँ पे हम यहाँ इसको वायर डाल दिया, एक दो तीन और एक चार, चार नंबर स्लॉट में हम दूसरी साइड डाल देते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको बीच में दो स्लॉट खाली रहेगी और सभी वाइंडिंग दोस्तों इस तरह से ही आपको करना पड़ेगा। रनिंग और स्टार्टिंग सभी में सेम इस तरह से ही होगी, एक से चार पिच और एक से छः पिच में। देखिए बाएं हाथ की तरफ हमारा इनर वायर ये वाला और दाएं हाथ की तरफ आउटर वायर रख दिया। अब इस कॉइल को हम इस तरह से घुमा लेते हैं। अब हम इस स्लॉट में एक से छः स्लॉट में दूसरा पिच डाल देते हैं। कुछ इस तरह से इसको क्लॉकवाइज घुमा के डाल देता हूँ और इस साइड में भी डाल के कॉम्प्लीट करता हूँ। आप देखिए दोस्तों एक से छः स्लॉट में हमारा डबल लेयर होगी, इसमें फिर से हमको डबल पिच देना पड़ेगा। तो चलिए डबल यहाँ पे हम इसमें कर देते हैं इस तरह से। फिर उसी स्लॉट में यानी एक से छः स्लॉट में हमको डबल यहाँ पे इसको वायर को डालना पड़ेगा। इसको हम फिल्म पेपर डाल के कॉम्प्लीट कर देता हूँ और इस साइड में भी इसको डाल के लॉक कर देता हूँ। ये देखिए तो दोस्तों हमारा पहला कॉइल बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से ये इंस्टॉल हो चुकी है, है ना। अब इसको हम दूसरी कॉइल डालेंगे तो कुछ इस तरह से इसको घुमा लेते हैं। देखिए जिस तरह से हमारा दोस्तों आउटर वायर है उस साइड आपको घुमाना है और यहाँ पे एक स्लॉट छोड़ के बाएं हाथ की तरफ दूसरी स्लॉट में और फिर मिडिल में दो स्लॉट छोड़ के एक से चार स्लॉट में डालना है।
दूसरा कॉयल ले लिया है हमने और फिर इसको डाल देते हैं। इसमें यहाँ पे आपको थोड़ा सा दोस्तों कुछ चीज़ जानना ज़रूरी है जो मैं आप आगे चल के बताऊँगा। देखिए इसको भी हमने सेम पिच में डाला है एक से चार में। और यहाँ पे देखिए दोस्तों ये जो इसका सीरीज वायर है यानी एक से दूसरे कॉयल में जाती है, तो यहाँ पे आपको दाएं हाथ से दाएं हाथ की तरफ मिलाना होगा, जो मैंने मिला दिया है। देखिए ये दाएं हाथ की तरफ निकला है, इसको भी इसको दाएं हाथ की तरफ रखना पड़ेगा दूसरी कॉयल की, है ना, इस तरह से आपको। और बाएं हाथ की तरफ दोस्तों इसका आउटर वायर निकल चुकी है जो हमारा तीसरा कॉयल से कनेक्टेड है। अब इसको हम लॉक कर देते हैं इस तरह से। अब हम दूसरा पेज डालेंगे दोस्तों सेम उसी तरह से एक से छः स्लॉट में। देखिए इस स्लॉट में और इस स्लॉट में, यानी एक से छः स्लॉट में हम दूसरा पिच डाल देते हैं जल्दी से। तो कुछ इस तरह से देखिए हमारा दूसरा कॉयल इस तरह से डाल के कंप्लीट हो जाएगी और खूब बहुत ही आसानी से दोस्तों आप इस फैन को winding कर पाओगे। और इसको भी हम लॉक कर देते हैं। देखिए दोस्तों हमारा दूसरा कॉयल भी डाल के बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है बहुत ही सुंदर से। और अब हम तीसरा कॉयल डालेंगे, फिर हम इसको इस तरह से घुमा लेते हैं दाएं हाथ की तरफ और तीसरा कॉयल डालेंगे बाएं हाथ की तरफ एक स्लॉट छोड़ के एक से चौथा नंबर स्लॉट में डालेंगे। बीच में दो स्लॉट खाली रहेगी। अब हमने तीसरा कॉयल डाल लिया। यहाँ पे भी आपको एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये तो हमने कॉयल डाल दिया। अब ये सीरीज वायर देखिए दोस्तों, ये हमने बाईं हाथ की तरफ इसका सीरीज वायर निकला है, तो इस तरह से बाईं हाथ से बाईं हाथ की तरफ आपको सीरीज वायर मिलाना है दोस्तों, ठीक है, यानी एक से दूसरे को। और दाईं हाथ की तरफ इसका आउटर वायर निकाल चुकी है जो हमारा चौथे नंबर कॉयल से कनेक्टेड है। तो आपको दोस्तों ये सीरीज वायर बहुत ही ध्यान से मिलाना है, दाएं हाथ से दाएं हाथ की तरफ और बाएं हाथ से बाएं हाथ की तरफ, ठीक है दोस्तों, ये गलती नहीं होना चाहिए। अब फिर से हम एक से छः स्लॉट में इसका एक पिच डालते हैं, फिर यहाँ पे डबल लेयर होगी एक से छः स्लॉट में। बहुत ही इजी तरीका है दोस्तों, आप बहुत ही आसानी से इस फ़ैन को रिवाइंड कर सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। video में आप लास्ट तक बने रहे दोस्तों, आपको कनेक्शन भी बहुत ही अच्छी तरह से समझा दूंगा, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। तो देखिए दोस्तों हमारा तीसरा कॉयल भी डाल के कंप्लीट हो चुकी है और कुछ इस तरह से इसको सेव कर लेना है। अब हम लास्ट चौथा नंबर कॉयल डालेंगे, यानी रेजिस्टेंस कॉयल डालेंगे। फिर से हम बाएं हाथ की तरफ एक स्लॉट छोड़ना है, दाएं हाथ की तरफ एक स्लॉट छोड़ के बीच में हमको डालना है एक से चौथा नंबर स्लॉट में, और दो स्लॉट हमारा बीच में खाली रहेगी। तो इसको भी डाल के हम कंप्लीट कर देते हैं।
इसको लॉक कर देते हैं इस तरह से। अब यहाँ पे आप फिर से आप देखेंगे दोस्तों इसका जो सीरीज वायर है दोस्तों, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये वाला सीरीज वायर यानी दाईं हाथ से दाईं हाथ की तरफ हमने यहाँ पे इसका सीरीज वायर मिलाया है, ठीक है, दाईं हाथ से दाईं हाथ की तरफ, और बाईं हाथ की तरफ इसका आउटर वायर निकल चुके हैं दोस्तों। अब देखिए एक से छः नंबर स्लॉट में फिर से हम एक लेयर डबल लेयर कर देंगे, फर्स्ट लेयर डाल के फिर इसके ऊपर और एक लेयर यानी डबल लेयर होगी एक से छः स्लॉट में। तो जल्दी से इसको भी डाल के कंप्लीट कर देते हैं। अगर दोस्तों आपने इस video को पूरा देख लिया तो आप भी इस तरह से बहुत ही आसानी से इसको winding कर पाओगे, मैं आपको गारंटी देता हूँ दोस्तों। आप video में लास्ट तक बने रहिए, आपको कनेक्शन सब कुछ अच्छी तरह से समझा दूंगा। तो यहाँ पे हमारा दोस्तों बिल्कुल चौथा नंबर स्लॉट कॉइल भी डाल के कंप्लीट हो चुकी है, यानी दोस्तों रनिंग कॉइल का इंस्टॉलेशन हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से ये कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे देखिए ये वाला हमारा फर्स्ट कॉइल का बाएं हाथ की तरफ एक लीड निकल के आ गया और ये लास्ट में भी एक बाएं हाथ की तरफ हमारा एक लीड निकल के आ गया जो रेजिस्टेंस कॉइल है। अब यहाँ पे हम इसके ऊपर दोस्तों स्टार्टिंग कॉइल डालेंगे। स्टार्टिंग कॉइल डालेंगे समय आप एक चीज़ ध्यान रखिए दोस्तों, देखिए यहाँ पे आपको इस स्लॉट में और ये वाला स्लॉट में, यानी जो हमने फास्ट कॉइल डाला दोस्तों, ये देखिए ये वाला और ये लास्ट कॉइल, इस कॉइल के बीच में आपको स्टार्टिंग कॉइल का फास्ट कॉइल डालना है, ठीक है। यहाँ आप देखिए फास्ट कॉइल और लास्ट कॉइल का बीच में आपको स्टार्टिंग कॉइल डालना है, ये वाला दोनों स्लॉट में, यानी एक से चार स्लॉट में, ये दोनों स्लॉट में हम स्टार्टिंग कॉइल का फास्ट कॉइल डालेंगे। तभी जाके दोस्तों हम इसको जब कनेक्शन करेंगे यानी कॉमन वायर बनाएंगे तो सीधा घूमेगी, कोई आपको दिक्कतें नहीं होएगी। तो इस तरह से आप फास्ट कॉइल और लास्ट कॉइल के बीच में स्टार्टिंग कॉइल का फास्ट कॉइल डालेंगे, ये चीज़ थोड़ा सा आपको ध्यान रखनी है। तो मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग कॉइल का फास्ट कॉइल दोस्तों यहाँ पे डाल दिया है और बाएं हाथ की तरफ दोस्तों आप देख सकते हो हमने इनर वायर रख दिया है ये वाला स्टार्टिंग कॉइल का, और दाएं हाथ की तरफ इसका आउटर वायर है। हम इसको इस तरह से घुमा लेते हैं, फिर इसका भी सेम वही पीछे एक से सिक्स स्लॉट में आपको डबल लेयर देना पड़ेगा। तो कुछ इस तरह से हम यहाँ पे एक से सिक्स स्लॉट में डबल लेयर लगा देता हूँ।
और फिर यहाँ पे फिर से हम एक लेयर देते थे एक से सिक्स स्लॉट में। बहुत ही आसानी से दोस्तों वायर स्लॉट के अंदर चला जाएगी। काफ़ी एरिया यहाँ पे खाली है, दिक्कत आपको नहीं होने वाला है। तो हमारा यहाँ पे स्टार्टिंग कॉयल का फास्ट कॉयल डाल के बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। हम सेकंड कॉयल डालेंगे। स्टार्टिंग का चार कॉयल में से दोस्तों आप किसी भी कॉयल को फास्ट या लास्ट मान सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब यहाँ पे हम सेकंड कॉयल डालते हैं, तो इधर पे इसको डाल देते हैं इस साइड में, एक स्लॉट बाएं हाथ की तरफ छोड़ के एक से चौथे नंबर स्लॉट में डाल दिया। तो यहाँ पे जो सीरीज वायर आप देखिए दोस्तों, हमारा दाएं हाथ से दाएं हाथ की तरफ इसका सीरीज वायर आपको इस तरह से रखना पड़ेगा और बाएं हाथ की तरफ इसका आउटर वायर निकाल चुकी है। और फिर हम एक से सिक्स स्लॉट में इसका दूसरा पिच डालेंगे। तो सेकेंड कॉयल भी डाल के कंप्लीट कर देते हैं जल्दी से। दोस्तों अगर video में आपको कुछ सीखने को मिलती है और अच्छा लगता है तो video को लाइक करना दोस्तों मत भूलिए। लाइक दोस्तों ज़रूर कर दीजिए और चैनल में आप अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अब हम दोस्तों यहाँ पे थर्ड कॉयल डालेंगे, तो इस स्लॉट में डालेंगे और ये वाला स्लॉट में डालेंगे, यानी एक से चार स्लॉट में, और बीच में दो स्लॉट तो ऑलरेडी भर चुकी है। और इसको यहाँ पे हमने डाल दिया, इसको फिर लॉक कर देते हैं। यहाँ पे सिर्फ एक ही पिच रहेगी एक से चार स्लॉट में। और फिर से हमको एक से देखिए यहाँ पे भी इसका सीरीज वायर देखिए बाईं हाथ की तरफ बाईं हाथ की तरफ रखना है, बाईं हाथ से बाईं हाथ की तरफ इसका सीरीज वायर और दाईं हाथ की तरफ इसका आउटर वायर निकल चुकी है। अब दोस्तों हम एक से सिक्स स्लॉट में इसका दूसरा पिच डालेंगे, कुछ इस तरह से इसको डाल के कंप्लीट करते हैं हम। फिर इससे यहाँ पे दूसरा पिच डाल के हम डबल लेयर यहाँ पे कर देते हैं। तो यहाँ पे तकरीबन दोस्तों हमारा तीसरा कॉयल भी डाल के कंप्लीट हो चुकी है और इसको इस तरह से हम शेप बना लेते हैं थोड़ा सा। उसके बाद हम दोस्तों लास्ट कॉयल डालेंगे, यानी चार नंबर कॉयल इस स्लॉट में डालेंगे दोस्तों यहाँ पे, और इस स्लॉट में डालेंगे। इसको थोड़ा सा नीचे की ओर बिठा देना है और डालते हैं हम लास्ट कॉयल एक से चार स्लॉट में।
और इसको भी लॉक कर देते हैं। आप देखिए दोस्तों, दाईं हाथ से दाईं हाथ की तरफ इसका सीरीज वायर आ चुकी है, ये वाला इस तरह से, और इसका बाईं हाथ की तरफ हमारा ये आउटर वायर। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक से सिक्स स्लॉट में हमको फिर से दो राउंड लगाना पड़ेगा। तो एक से सिक्स स्लॉट में दो राउंड लगा के कंप्लीट करते हैं जल्दी से, कुछ इस तरह से। और दोस्तों, अगर अभी तक मुझे आप लोग इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पे दोस्तों ज़रूर फॉलो कर लीजिए। इंस्टाग्राम का दोस्तों आईडी है इस Technical Kafi नाम से, तो वहाँ से जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हो। और कोई भी सवाल हो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, उस वहाँ पे आपको तुरंत रिप्लाई आ जाएगी। इंस्टाग्राम पे मुझे ज़रूर दोस्तों फॉलो कर लेना। अब देखिए दोस्तों, कॉइल हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकिए, इसका भी दो लीड निकल के आ चुकी है स्टार्टिंग कॉइल का बाईं हाथ की तरफ। अब यहाँ पे अच्छी तरह से ये हमारा कंप्लीट हो चुकी है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हमको कुछ यहाँ पे काम करना पड़ेगा, जो अब आगे चल के आप देखेंगे। तो आइए हम एक एक करके इसका कंप्लीट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस जितने भी लीड है दोस्तों, वहाँ पे हमको एक नंबर का स्लीपिंग ट्यूब डालना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे सभी लीडों में हम स्लीपिंग ट्यूब डाल के कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये वाला और ये वाला हमारा स्टार्टिंग कॉइल का लीड है, यानी ऊपर की कॉइल में, और ये बाईं हाथ की तरफ हमारा ये रनिंग कॉइल का लीड है एक। और यहाँ पे ये सबसे पहले हाई स्पीड, मीडियम और लो स्पीड हमारा लूप निकला। अब यहाँ पे आपको कनेक्शन करना पड़ेगा, तो किस तरह से करेंगे आइए हम बताते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे इसका जो डायग्राम है इसको फॉलो कर लीजिए। तो इस डायग्राम की मदद से भी आप इसको कनेक्शन कर सकते हो, और प्रैक्टिकल भी आगे चल के मैं आपको बताने वाला हूँ। तो प्रैक्टिकल में अगर आपको दिक्कत है तो आप इस डायग्राम को देख के भी कनेक्शन कर सकते हो। और इस कनेक्शन को अगर और भी डिटेल्स में आपको जानना है डायग्राम की मदद से, तो अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं ज़रूर उसके लिए एक अलग से video बनाऊंगा डायग्राम के लिए। अभी फ़िलहाल हम प्रैक्टिकल करके आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको कनेक्शन करने के समय एक चीज़ ध्यान रखनी है दोस्तों, ये जो रनिंग और स्टार्टिंग कॉइल है दोस्तों, इसके बीच में आपको एक सेफ्टी पेपर डालना पड़ेगा, यानी सेपरेट पेपर, ताकि ये जो रनिंग कॉइल है और स्टार्टिंग कॉइल है इसकी बीच में आपको ये स्लिप पेपर डालना पड़ेगा, ताकि आपस में बाद में कनेक्शन ना हो। और उसके बाद इसके जो इंसुलेशन कवर है दोस्तों वायर का, उसको भी आपको निकाल देना है। यहाँ पे दोस्तों मैंने सिक्स वायर लिया है इसको कनेक्शन करने के लिए।
तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पे कॉमन वायर बनाएंगे। इसके लिए जो फास्ट हमने स्टार्टिंग कॉइल डाला उसका बाईं हाथ की तरफ जो लीड है उसको लेंगे। फिर स्टार्टिंग कॉइल के दाईं हाथ की तरफ जो रनिंग कॉइल है दोस्तों उसका बाईं हाथ की तरफ जो लीड निकल के आती है उसको लेंगे। फिर इसको भी हम यहाँ पे कॉमन वायर बना देंगे। यानी दोस्तों जो दोनों कॉइल स्टार्टिंग और रनिंग को हमने फास्ट डाला था, यानी फास्ट कॉइल डाला, उस दोनों को आपस में यहाँ पे हमने कॉमन वायर बना दिया है। ये देखिए, है ना। अब यहाँ पे दोस्तों हम एक ब्लू कलर का वायर लगाएंगे और इसके साथ इसको कनेक्शन कर देंगे। ये हो जाएगी दोस्तों हमारा कॉमन वायर। उसके बाद दोस्तों हम रनिंग कॉइल का चौथा नंबर कॉइल यानी जिसको हमने लास्ट में डाला उसको में जो हमने फास्ट लूप निकाला दोस्तों सत्तर टन पे, यहाँ पे हम एक ब्लैक कलर का वायर लगाएंगे जो होगी दोस्तों हमारा हाई स्पीड के लिए। दूसरा लूप निकाला दोस्तों यानी साठ टन पे, ये मीडियम स्पीड के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों हम एक रेड कलर का वायर लगाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आप कहीं भी कोई भी वायर यूज़ कर सकते हो, कोई कलर का, सिर्फ आपको वो चीज़ ध्यान रखनी है आप कहाँ पे किस कलर को यूज़ यूज़ किया है। उसके बाद जो लास्ट लूप निकाला दोस्तों यहाँ पे हमारा रनिंग कॉइल का, यहाँ पे हम इसमें एक वाइट कलर यानी सादा कलर का वायर लगाएंगे। देखिए दोस्तों इस तरह से हमने लगा दिया। अब स्टार्टिंग कॉइल का यहाँ पे एक लीड बच जाती है दोस्तों, यहाँ पे हम हमको एक ब्लैक कलर लगाएंगे जो कैपेसिटर के साथ कनेक्शन होगी। देखिए ये हो चुकी है। अब हमको दोस्तों और एक काम करना पड़ेगा। यहाँ पे ये जो हाई स्पीड पॉइंट आप देख रहे हैं दोस्तों, इसके साथ हम एक, एक दूसरा एक इस तरह से वायर लेंगे और यहाँ पे इसको जोड़ देते हैं इस तरह से, और यहाँ पे इसको थोड़ा सा स्लिपिंग ट्यूब डाल के यहाँ पे हम कवर कर देते हैं। इसको हमने लगाया दोस्तों कैपेसिटर के लिए। यहाँ से हम इस कैपेसिटर का एक वायर निकाल देंगे यहाँ से और इसको अलग से रख देंगे। तो देखिए कैपेसिटर के लिए दोस्तों हमने यहाँ पे एक और एक वायर जो हाई स्पीड यानी पहला लूप निकला वहाँ से एक कनेक्शन कर दिया। अब इसको हम सिलाई करना पड़ेगा दोस्तों, तो चलिए सिलाई कर देते हैं। उससे पहले यहाँ पे इसका स्लीपिंग ट्यूब डाल के तीन नंबर स्लीपिंग डाल के इसको कवर कर देना है ताकि ये जो कनेक्शन है वो आपस में शॉर्टिंग ना हो। अब देखिए इसको हम अलग-अलग करके सिलाई करेंगे, यानी जो रेगुलेटर के साथ कनेक्शन होगी उसको अलग से रखेंगे और जो कैपेसिटर में जाएंगे उसको अलग से रखेंगे।
तो कुछ इस तरह से इसको आपको धागे की मदद से तो सिलाई करके कंप्लीट कर देना है। video को मैं थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कम समय लगे, नहीं तो बहुत बड़ा हो जाएगी वीडियो। देखिए दोस्तों, सिलाई बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। हमने रेगुलेटर के लिए जो वायर है उसको अलग साइड में रखा और स्टार्टिंग सॉरी दोस्तों कैपेसिटर के लिए जो वायर है उसको हमने अलग साइड में रखा, यानी ब्लैक वाला दोस्तों हमारा कैपेसिटर वाला है और बाकी जो वायर है दोस्तों वो हमारा रेगुलेटर के साथ कनेक्शन होगी। ठीक है दोस्तों, ये देखिए है ना, अच्छी तरह से दोस्तों ये हमारा कंप्लीट हो चुकी है। अब इसको हम सेटिंग करेंगे और चला के आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले आप हाउसिंग से इस तरह से वायर को निकाल दीजिए। आपको यहाँ पे दो छेद देखने को मिलेगी, तो दोनों छेदों में आप दोनों साइड से वायर को निकाल दीजिए और इसके बाद आपको इसको फिटिंग करना है। तो मिडिल पे आपको इसको रोटर रखना है, इसको बिल्कुल बीचों बीच रखना है, ज़्यादा या कम नहीं होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे हम ये स्टिक लगा देते हैं और इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। सभी स्टिक को आप बिल्कुल चारों के चारों स्टिक लगाइए और सभी को आपको समान टाइट देना है। किसी को कम या किसी को ज़्यादा देंगे तो पंखा जाम हो जाएगी, इसलिए बिल्कुल समान टाइट आपको सभी स्टिक में देना पड़ेगा। आप देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से फ्री हो चुकी है हमारा पंखा। अब इसको हम कनेक्शन करेंगे। सबसे पहले आपको कैपेसिटर लगाना पड़ेगा, तो कैपेसिटर हम यहाँ पे दोस्तों लगाएंगे, आपको दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे हम दोस्तों फोर एम एफ डी का एक कैपेसिटर लगाएंगे, रनिंग कैपेसिटर। और यहाँ पे देखिए जो दो वायर हमने अलग से निकाला ब्लैक वाला कैपेसिटर के लिए, इसको हम कैपेसिटर में डायरेक्ट कनेक्शन कर देंगे इस तरह से और इसको स्लीपिंग ट्यूब से कवर कर देते हैं। ये देखिए इस तरह से हो चुकी है। अब बाकी जो वायर है दोस्तों इसमें भी हम आपको समझा देते हैं कौन सा कौन वायर है। उससे पहले यहाँ पे हम टेप लगा देते ताकि ये घूमे तो आपको पता चले। अब देखिए दोस्तों मैं आपको इसका वायर को एक एक कर बता दूँ कौन सा कौन वायर है। देखिए ब्लू वाला रहा हमारा एक कॉमन वायर है ब्लू, ब्लैक हमारा हाई स्पीड के लिए है और ये सादा हमारा लो स्पीड के लिए है और रेड वाला हमारा मीडियम स्पीड के लिए है। तो आइए हम सबसे पहले इस कॉमन वायर पे एक मेन सप्लाई फिक्स्ड रखेंगे और इन तीनों वायर में दोस्तों हम एक एक करके करंट टच करके आपको इसको दिखाएंगे। जो तीनों वायर हमारा दोस्तों रेगुलेटर के साथ कनेक्शन होती है। सबसे पहले हम इस पर सीरीज लैंप पे टेस्टिंग करेंगे दोस्तों। तो आइए सबसे पहले हम इसका बॉडी शॉर्ट चेक कर लेते हैं। देखिए बॉडी शॉर्ट नहीं है, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे जो कॉमन वायर है दोस्तों वहाँ पे हम एक मेन सप्लाई फिक्स्ड कर देते हैं और यहाँ पे हाई स्पीड पे सबसे पहले हम देते हैं। देखिए दोस्तों ये हाई स्पीड पे चल रहा है, इसमें आपको बल्ब थोड़ा सा ज़्यादा ग्लो करना दिखाई देगी। अब दोस्तों हम मीडियम स्पीड पे देते हैं। देखिए मीडियम पे आपको जो सीरीज बल्ब है वो थोड़ा सा कम जलेगी।
उसके बाद जो लो स्पीड है दोस्तों, यहाँ पे आपको सबसे कम बल्ब जलने दिखाई देगी। इस तरह से दोस्तों आपको पता चल पाएगी कि आपका पंखा हाई स्पीड लो स्पीड में काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से आप इसको टेस्टिंग कर पाओगे। तो दोस्तों अगर video आपको अच्छा लगा तो video को ज़रूर आप लाइक कर दीजिए, चैनल में नहीं हो तो ज़रूर दोस्तों आप सब्सक्राइब कर दीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने इसका मेन सप्लाई यानी डायरेक्ट 220 वोल्ट पे दे दिया है, तो बिल्कुल फुल स्पीड से ये घूम रहा है। video दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा ज़रूर से ज़रूर आप लाइक कर दीजिए और इंस्टाग्राम पे मुझे ज़रूर फॉलो कर लीजिए। आज के लिए इतना ही बस, thanks for watching my video.